शिव पंचायत का पूजन करतर एक कलश में जल भर कर पुश्य नक्षत्र में और वो वी गुरु पुश्य में प्रम्म महुरत में कलश में जल भर कर आच बेलपत्री शिव, गनेश, तुरगाव, सूर्य नरेंड और विश्नु भगवान पांचों के नाम से जब हम कलश की अंदर डाल देते हैं और डालने के बाद में गुरु पुष्च के ब्रह्म महुरत में सुभा चार वजे के करीम में हम जहां हमारा मन पड़े वहां पर अगर बोर लगवा देते हैं तो पानी तो निकलना ही होता है इसा होई नहीं सकता कि ज जलना निकले जल निकलेगा ही बस जो पांच देवो के नाम से अपने पांच बेल पत्री जल के पांतर में रखी हो कलश जहां बोरिंग हो रहा है उस स्थान पर रखा होना चाहिए जहां बोरिंग हो रहा है उसके पास में रखा होना चाहिए तब तक जब तक वो जलना नि पंच देव फिर ध्यान दे लेना पांच देव कौन से उपंचायत के क्योंकि देवता ओन भी जब यक्य के लिए जाते हैं देवता जब अनुष्ठा निकली जाते हैं देवता जब युद्ध के लिए जाते हैं देवता जब किसी कारे के लिए जाते हैं और जब कारे के और लगता है कि ये कारे पूंड नहीं होगा, ये कारे सफल नहीं हो पाएगा, हम जिस कारे के लिए निकले हैं, इस कारे में कही न कहीं अरचन उत्पन होने वाली होती है, तो सारे देवता उटकर भगवान शंकर के पास जाते हैं, और शिव की पंचायत को लगाते हैं, चायत अबल बड़ा